So hello everyone, welcome to Abhimanu IAS. There is a big notice from UPSC. चलिए उस नोटिस को देखते हैं। देखिए नोटिस क्या है, UPSC commission important notice, service commission important notice, civil service examination 2023 personality test, यानी आपके जो इंटरव्यूज हैं उसका अब डेट आ चुकी है, इंटरव्यू कब से कब तक है, चलिए डिटेल में वन बाय हम जानते हैं। On the basis of result of civil services main exam examination 2023 declared by the UPSC on 8 December 2023, यानी 8 ऑफ दिसंबर को यूपीएससी ने मेंस का रिजल्ट आउट किया था, ठीक है। The commission had decided to commence the personality test, या आप उसको इंटरव्यूज के नाम से भी बेसिकली जानते हैं, of the civil services main examination 2023 from Tuesday, तो मंगलवार 2 जनवरी 2024 से हमारे इंटरव्यू स्टार्ट हो रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं। The PT scheduled for 1026 candidate, तो 1026 कैंडिडेट के पर्सनैलिटी टेस्ट यानी इंटरव्यूज यहां पे कंडक्ट किए जा रहे हैं, indicating their roll number, <coughs> date and session of interview from second of January 2024 to 16 of February 2024 is given below. इसका मतलब इस नोटिस के सबसे एंड में 1026 कैंडिडेट्स के जो रिपोर्टिंग टाइम के साथ डेट, अ, क्या दिया, डेट दिया और इंटरव्यू का सेशन दिया है। आपको क्या बोला है, reporting time for the forenoon session is 9 hours and for the afternoon session is 13 hour, यानी सुबह 9 बजे और दिन में 1 बजे ये इंटरव्यूज कंडक्ट किए जाएंगे। आपके रोल नंबर के साथ दिखाया गया है, अभी थोड़ी देर में मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। The PT schedule for the remaining candidate will be uploaded later. तो जो स्टूडेंट बचेंगे, साफ साफ लेकर देखिए यहाँ पे थोड़ा सा डार्क करके लिखा है कि जिनके रोल नंबर नहीं आना उन्हें घबराने की जरूरत नहीं है, उनके जो हैं शेड्यूल वो लेटर ऑन किए जाएंगे उनके इंटरव्यूज। क्लियर। द ई सम्मन, ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तीन जो आपने नोटिस नंबर दिया है। The e summon letters of personality test interviews of the of these 1026 candidates will be made available shortly, which may be downloaded from the commission's website. तो 1026 जो कैंडिडेट्स हैं हमारे पास, इनका जो आपके पास क्या दिया है ई सम्मन लेटर्स, या आप उसको कहो लेटर, वो क्या कहते हैं अपना क्या नाम है, अपॉइंटमेंट लेटर भी आएगा, क्या बोलते हैं इसको, ई सम्मन लेटर्स, वो कमीशन की साइट कौन सी है, W W W dot U P S C dot G O V dot in and W W W dot U P S C online dot in से आप डाउनलोड कर पाएंगे जल्दी ही, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या मेरे पास, the candidate appearing for interview will be granted reimbursement. देखिए सेकंड क्लास ट्रिपल क्लास तक की आपको रिबर्समेंट यहां पे दी जाएगी। क्लियर। देखिए नेक्स्ट क्या, It may also be noted that the candidate who has not finally submitted the DEF within the stipulated time, uh, date and time, his her candidature shall be cancelled and no e-summon letter shall be issued to the that candidate. इसका मतलब क्या है कि जिन्होंने डेफ नहीं भरा ना, उनको अब कोई लेटर्स इशू नहीं होंगे, उनका इंटरव्यू नहीं होने वाला। क्लियर? लास्ट मेरे पास क्या है, देखिए अब ये मेरे पास क्या है, ये मेरे पास रोल नंबर्स हैं, ये मेरे पास डेट है और ये मेरे पास सेशंस हैं। तो आप अपने रोल नंबर के हिसाब से प्लीज ध्यान से देखिएगा, गलती मत करना स्टूडेंट्स। क्लियर? चलिए, तो ये मेरे पास कब तक है, ये है मेरे स्टूडेंट्स, ये है मेरे पास, देखिए पूरे 1026 कैंडिडेट्स के दिए गए हैं और ये है मेरे पास सिक्सटीन ऑफ फरवरी, जैसा कि नोटिस में लिखा हुआ है। क्लियर? तो as you all know, Abhimanyu IAS हमेशा ही प्रवीण बंसल सर की गाइडेंस में बच्चों को गाइड करता हुआ आ रहा है। तो इसी तरह से बहुत सारे बच्चे गाइडेंस ले चुके हैं। तो अगर आप भी सर से गाइडेंस लेना चाहें, बिकॉज हमारे यहाँ ऑलरेडी बच्चों ने तैयारियां शुरू कर दी हैं। क्लियर? तो अगर आप भी गाइडेंस लेना चाहें तो देखिए क्या करना होगा। सबसे पहले अभिमन्यु डॉट abhipedia डॉट अभिमन्यु डॉट कॉम पे जाइए, वहाँ पे यूपीएससी सिलेक्ट कीजिए, जैसा कि मैंने भी किया है। आपने ज़्यादा नीचे नहीं जाना, टेस्ट कोर्सेज आएगा, यहाँ पे एग्जाम डिटेल्स हैं, ठीक है। अपकमिंग वीडियोस के जैसे ही आप नीचे जाएंगे आपके पास क्या आएगा, देखिए यहाँ पे आप अपना just upload your DEF below, मतलब यहाँ पे अपना डेफ अपलोड कीजिए और यहाँ पे क्या अपलोड फाइल का ऑप्शन दिया हुआ है, सो दैट आप प्रवीण बंसल सर से जो हमारे चीफ मेंटर हैं उनसे आप गाइडेंस ले सके और अच्छे से इंटरव्यू को दे सके। तो please like share subscribe the channel. Thank you.